नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए नेशनल स्कॉलरशिप रिलेटेड एक नया वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो में बात करने वाला हूं, अगर आप नेशनल स्कॉलरशिप का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, चाहे फ्रेश या फिर रिन्यूअल, और अगर आपको NSP का बोनाफाइड सर्टिफिकेट को डाउनलोड करना है तो कैसे आप लोग NSP का बोनाफाइड सर्टिफिकेट को डाउनलोड करेंगे, कहां से बोनाफाइड सर्टिफिकेट मिलेगा, आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ बताने वाला हूँ कि जब आप बोनाफाइड सर्टिफिकेट को NSP का वेबसाइट से डाउनलोड करते हैं तो बहुत स्टूडेंट का डाउनलोड नहीं होता, मतलब बोनाफाइड में उसका नाम, father's name, date of birth वगैरह कुछ भी नहीं शो करता, सिर्फ एप्लीकेशन आईडी शो करता है। तो कैसे आप लोग अपना नाम वाला बोनाफाइड सर्टिफिकेट को डाउनलोड करना है जिससे कि आपका नाम, father's name, date of birth भी रहे और उसके बाद आप बोनाफाइड को अपलोड करेंगे और फॉर्म को सबमिट करेंगे। तो चलिए इस वीडियो में आप लोगों को NSP का बोनाफाइड सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के साथ साथ अपलोड का भी तरीका बता रहा हूँ, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो देख सकते हैं नेशनल स्कॉलरशिप का ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ से हम लोग न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं, फिर एप्लीकेशन आईडी पासवर्ड से फ्रेश लॉगिन, या जो स्टूडेंट रिन्यूअल करते हैं वो लोग यहाँ से रिन्यूअल एप्लीकेशन में फॉर्म को रिन्यूअल करते हैं। तो जब आप लोग लॉगिन करके लास्ट स्टेज में आएंगे तो आपका स्कीम आएगा, फिर आप स्कीम सेलेक्ट करके आपके सामने बहुत सारा हो सकता है डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आए, क्योंकि जो स्टूडेंट पोस्ट मैट्रिक स्कीम में अप्लाई करते हैं उसका बहुत सारा डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन रहता है। जो प्री मैट्रिक में फॉर्म अप्लाई करते हैं उसका सिर्फ बोनाफाइड जो है अपलोड करने का ऑप्शन रहता है, यही ऑप्शन सिर्फ रहेगा ऊपर में और कुछ नहीं रहेगा। बाकी अदर स्टूडेंट का अदर अदर डॉक्यूमेंट रहता है। तो बोनाफाइड सर्टिफिकेट आप लोगों को कहाँ से मिलेगा? अगर आपको पहले ही बोनाफाइड सर्टिफिकेट को डाउनलोड करना है कि हम बोनाफाइड सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद स्कूल कॉलेज से जो है सिग्नेचर करा के ले आएंगे, उसके बाद ही नेशनल स्कॉलरशिप अप्लाई करेंगे। तो आप लोग ये भी कर सकते हैं, पहले ही बोनाफाइड बना लीजिए कॉलेज स्कूल में जाके, उसके बाद आप NSP को अप्लाई करेंगे और एक ही दिन में आप अपलोड करके सब काम हो जाएगा। या फिर आप जब नेशनल स्कॉलरशिप पे अप्लाई करेंगे तो सबमिट करने के बाद लास्ट वाला स्टेज में स्कीम सेलेक्ट करेंगे, फिर बोनाफाइड सर्टिफिकेट को डाउनलोड करेंगे, फिर डाउनलोड होगा, फिर प्रिंट करके आप रख लेंगे, कॉलेज चले जाएंगे, तब तक फॉर्म को लॉग आउट कर देंगे। उसके बाद एक दिन दो दिन बाद आप बोनाफाइड को अपलोड कर सकते हैं। लेकिन बहुत स्टूडेंट के साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है कि बोनाफाइड को जब वो डाउनलोड कर रहा है तो उन लोग का नाम वगैरह आ नहीं रहा, ब्लैंक आ रहा, बोनाफाइड एकदम पूरा कंप्लीट ब्लैंक आ रहा, सिर्फ एप्लीकेशन नंबर आ रहा। तो आप लोगों को क्या करना है, देखिए बोनाफाइड सर्टिफिकेट पहले ही आप कैसे डाउनलोड करेंगे। तो सबसे पहले आप अपना मोबाइल या गूगल कोई भी ब्राउज़र को मतलब आप ओपन कर लीजिए। अब ब्राउज़र में आप लोग को लिखना है इस प्रकार NSP bonafide certificate, देख सकते हैं इस प्रकार सिंपल सा लिखना है NSP bonafide certificate और लिख के सर्च करना गूगल में। तो फर्स्ट दो ऑप्शन जो है यहाँ पर बहुत सारा जो है आप लोग को लिंक मिल जाएगा, लेकिन ये फर्स्ट दो ऑप्शन में नहीं, तीसरा ऑप्शन में देख सकते हैं NSP bonafide certificate for pre matric and post matric और रोजगार ऑनलाइन। इस वेबसाइट में जो है आप लोग को बोनाफाइड सर्टिफिकेट का डायरेक्ट लिंक दिया गया, देख सकते हैं 1 2 3 फॉर्मेट मिलेगा। Self declaration certificate minority student का भी यहाँ पर रहेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं गूगल में लिखना है NSP bonafide certificate, तो इस प्रकार रहेगा NSP bonafide certificate pre matric post matric. तीसरा नंबर वाला पे क्लिक करना है, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मैं आप लोग को डायरेक्ट लिंक दे दिया हूँ। जैसे वीडियो डिस्क्रिप्शन वाला लिंक पे क्लिक करेंगे NSP bonafide certificate, तो फर्स्ट वाला वेबसाइट को ही आपको ओपन करना है। तो इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, देख सकते हैं NSP bonafide certificate download. और यहाँ पर आप लोग को जो है जो माइनॉरिटी स्टूडेंट है, मतलब मुस्लिम, सिख, ईसाई, क्रिश्चियन, जैन, उन सभी स्टूडेंट का सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। जो पोस्ट मैट्रिक में अप्लाई करते हैं उन लोगों को सेल्फ डिक्लेरेशन अपलोड करना रहता है, तो सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट भी यहाँ पर मिलेगा। और यहाँ पर आप लोग बोनाफाइड सर्टिफिकेट का फॉर्मेट भी मिल जाएगा। यहाँ क्लिक here में जैसे क्लिक करेंगे तो बोनाफाइड सर्टिफिकेट आप लोग का इस प्रकार ब्लैंक डाउनलोड होगा। इसको आप लोग प्रिंट करा लेंगे या फिर जेरोक्स करा लेंगे, जो भी, उसका फोटो यहाँ पर चिपका लेंगे। फिर यहाँ पर आपको अपना नाम फिल कर देना, हाथ से कलम से अपना आपको नाम फिल कर देना, फिर भी चल जाएगा। या फिर अगर आपके पास कंप्यूटर है तो आप कंप्यूटर से भी यहाँ पर लिख सकते हैं, या फोटोशॉप से भी आप अपना नाम लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर जो आपको अपना फादर्स नेम फिल करना है, देख सकते हैं सन ऑफ डॉटर ऑफ, मतलब यहाँ पर आपको अपना फादर्स नेम फिल करना है। फिर आपका डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर लिखना है। फिर यहाँ पर आपको इस अपना स्कूल का नाम और एड्रेस पूरा कंप्लीट लिखना है, स्कूल और कॉलेज का। जैसे अगर RS More college, RS More college Govindpur Dhanbad, इस प्रकार कंप्लीट लिखना। पीके राय का है तो PK Rai college, PK Rai memorial college Dhanbad Jharkhand, इस प्रकार कंप्लीट यहाँ पर लिखना है। फिर आपका NSP का नेशनल स्कॉलरशिप जब अप्लाई करने जाएंगे, जब रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको एप्लीकेशन नंबर मिलेगा। झारखंड का JH 2223 ऐसे करके, बिहार का BR करके, उड़ीसा का OR करके, इस प्रकार। तो जो आपको एप्लीकेशन नंबर मिलेगा उस एप्लीकेशन नंबर को यहाँ पर हाथ से लिख देना है। स्कूल कॉलेज का रोल नंबर यहाँ लिखना है। तो उसके बाद यहाँ पर स्कूल कॉलेज का कौन सा क्लास में आप है उसको लिख देना है। जैसे ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो BA, BSc, BCom, या फिर इंटरमीडिएट कर रहे हैं तो ISC, 10th में है तो क्लास 10th, इस प्रकार लिख देना है। और ईयर यहाँ पर देना, अभी इस बार 22-23 चल रहा तो 22-23 ईयर यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्टेट को लिख देना है, हाथ से या कलम से या कंप्यूटर से जैसे कराएंगे स्टेट लिख देना है। फिर आपको अपना कॉलेज या स्कूल इसको लेके चल जाना। फिर प्रिंसिपल यहाँ पर आप जो सिग्नेचर करेंगे, अपना नंबर दे देंगे और स्कूल कॉलेज के यहाँ मोहर लगा देंगे। फिर इस फॉर्म को मतलब बोनाफाइड को आपको ले आना है। फिर नेशनल स्कॉलरशिप जैसे आप अप्लाई किए हैं तो फिर आपको लॉगिन करना, फ्रेश अप्लाई किए थे तो फ्रेश लॉगिन, रिन्यूअल किए थे तो रिन्यूअल में, जैसे लास्ट वाला स्टेज में आप आ जाएंगे रिन्यूअल में एक ही फॉर्म आएगा, उसी में बोनाफाइड अपलोड करने का ऑप्शन आएगा। फिर आप लोग यहाँ पर अपलोड वाला में क्लिक करेंगे तो आपके सामने जैसे ही देख सकते हैं अपलोड वाला में क्लिक करेंगे तो बोनाफाइड का फाइल आएगा यहाँ पर। तो 200 KB से कम में आप लोग को स्कैन कर लेना है, JPG बना लेना है। अब बोनाफाइड को इस प्रकार जैसे ये है तो सेलेक्ट कर लेना है और सर्टिफिकेट नंबर प्लेस वगैरह इसको कुछ भी नहीं देंगे फिर भी चल जाएगा। सिर्फ आप बोनाफाइड सर्टिफिकेट को सेलेक्ट कीजिए, अपलोड कीजिए, फिर भी आपका अपलोड हो जाएगा। कोई भी सर्टिफिकेट अपलोड करना है तो डायरेक्ट अपलोड में क्लिक कीजिए, सर्टिफिकेट को इस प्रकार सेलेक्ट कीजिए आप सर्टिफिकेट को और अपलोड कीजिए। यहाँ सर्टिफिकेट नंबर इसमें कुछ भी नहीं देंगे फिर भी आपका अपलोड हो जाएगा। उसके बाद एक बार सेव एज ड्राफ्ट कर लेंगे। अगर मान के चलिए आप अपलोड में क्लिक कर रहे हैं और आप सर्टिफिकेट को इस प्रकार सेलेक्ट कर रहे हैं और अपलोड में क्लिक कर रहे हैं लेकिन अपलोड now नहीं हो रहा है, यहाँ पर कुछ नहीं बताया, एरर बता रहा, तो भी कोई दिक्कत नहीं। आप एक बार जैसे सेव एज ड्राफ्ट करेंगे तो आपका डॉक्यूमेंट अपलोड वाला इस प्रकार आई बटन बन जाएगा। फिर सभी डॉक्यूमेंट आप लोग एक एक करके देख लेंगे कि हाँ अपलोड कर लिए। आई बटन पे व्यू कर करके भी आप लोग देख पाएंगे कि मेरा डॉक्यूमेंट अपलोड हुआ कि नहीं, देख सकते इस प्रकार दिखेगा। तो उसके बाद आप लोग सब कुछ सही सही मिला लेंगे, डॉक्यूमेंट अपलोड वगैरह फाइनल सबमिट कर देंगे तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। फिर जो प्रिंट आउट निकलेगा उसको प्रिंट करके आप अपने पास एक कॉपी रखेंगे और स्कूल कॉलेज में अगर जमा लेता है तो सारा डॉक्यूमेंट और प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म के साथ जमा कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह आप लोग NSP bonafide certificate को डाउनलोड कर सकते हैं, जहां से आप लोग को ब्लैंक बोनाफाइड सर्टिफिकेट मिलेगा। और सेल्फ डिक्लेरेशन माइनॉरिटी स्टूडेंट का सर्टिफिकेट भी डाउनलोड करना है तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे ही लिंक दे दिए हैं, आप लोग माइनॉरिटी स्टूडेंट का भी सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं फ्रेंड अब नेक्स्ट वीडियो।